तो आज हम कड़ापरशाद बनाने जा रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं कड़ापरशाद बनानी के लिए हमें चाहिए एक कप आटा एक कप शकर एक कप घी और धाई कप पानी क्योंकि मैं यहां पर बहुत कम क्वांटिटी में प्रसाद बना रही हूं इसलिए मैंने जो काटोरी का मेजरमेंट है वो बहुत छोटा रखा है आप अपनी बिएक के हसाब से काटोरी चेंज कर सकते हैं सबसे पहले मैंने एक पैन में पानी गरम होने के लिए रख दिया है सबसे पहले हम घीं डालेगे फिर हम इसमें आटा डालेगे अब हम बहुत ही स्लो गैस पे इस आटे को लाइक ब्राउन होने तक अच्छे से भूलेंगे ओर इसे हम लगाता जो है वो हिनाते रहेंगे मैंने इसमें पानी दीरे दीरे अड़ कर दिया था और इसे ही मैंने अच्छे से हिलाया है ताकि जो लम से वो फॉल ना हो सके अब मैं इसमें जो है वो चीनी डाल दूंगे इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और एक मिनट स्टिप के लिए और पकाएंगे जब तब ये हमारी चीमी जो है वो अच्छे से डिजॉल दिये हो जाती है हमारा जो कड़ा परशाद है वो तैयार है देखिए कैसे इसमें से घी जो है वो अलग हो गया है अगर आप चाहते हैं कम घी खाना तो आप इसमें घी की जो क्वांटिटी है वो थोड़ी कम भी कर सकते हैं अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा हमें सपोर्ट करने के लिए चानल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल नोटिफिकेशन दबाना मत भूलेंगा नेक्स तैम जब भी हम वीडियो अप्रोड करेंगे तो आपको उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन दे जाएगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तेल देन थाइंक यू